ग्रामीण क्षेत्रों में महिलाओं को स्वरोजगार, नए उद्यमी और बाजार के साथ प्रतिस्पर्धा में सक्षम बनाकर स्थायी आजीविका अर्जित करने के लिए प्रोत्साहित करने के लिए विभागीय स्तर की गोंद बिक्री प्रदर्शनी का आयोजन किया गया। तीन दिवसीय प्रदर्शनी का आयोजन जिला परिषद की जिला ग्रामीण विकास एजेंसी, कृषि, महिला एवं बाल कल्याण एवं स्वास्थ्य विभाग द्वारा संयुक्त रूप से मनकापुर संभागीय खेल परिसर में किया गया। यहाँ nagpur मंडल के 150 से अधिक स्व सहायता समूह के उत्पादों के स्टॉल लगाए गए। विभागीय स्तर के सरस मेले में तीन तारीखों को 17 लाख रुपए जबकि शनिवार को 22 लाख रुपए में बिका। यहाँ रविवार देर शाम तक nagpur के लोगों की भीड़ लगी रही, इसलिए तीसरे दिन भी स्वयं सहायता समूह के उत्पादों की जमकर बिक्री हुई। रविवार की शाम तेश्री प्रधान का कार्यक्रम गप्पा तरुणी की मनातला सक्रिय रहा। जिला परिषद अध्यक्ष रश्मि बर्वे, अतिरिक्त आयुक्त रविंद्र ठाकरे, कार्यकारी अधिकारी योगेश कुंभेजकर, पुलिस आयुक्त विजय मगर, उपाध्यक्ष सुमित्रा कुंभारे, अतिरिक्त मुख्य कार्यकारी अधिकारी कमल किशोर फुटाने, जिला ग्रामीण विकास एजेंसी के परियोजना निदेशक विवेक इल्मे ने स्टॉल धारकों को प्रमाण पत्र प्रदान किए। इस वर्ष का सरस मेला एक उल्लेखनीय कार्यक्रम था जिसमें 12,000 से अधिक महिलाएं राष्ट्रीय स्तर के गाइडों में भाग ले रही थीं और सुन रही थीं। इस उत्साह को देखते हुए पशुपालन एवं डेयरी विकास मंत्री सुनील केदार ने जिला परिषद के माध्यम से जिला एवं तालुका स्तर पर स्व सहायता समूह के उत्पादों के लिए बिक्री आउटलेट शुरू करने की घोषणा की है। इससे महिलाओं की आर्थिक गतिविधियों को गति मिलने की उम्मीद है। संरक्षक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने महिला स्व सहायता समूह के लिए स्थायी बिक्री व्यवस्था करने पर भी जोर दिया है। इससे ग्रामीण अर्थव्यवस्था को मजबूती मिलने की उम्मीद है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ अभिषेक पानसी, BCN news nagpur।